जम्मू कश्मीर के शोपियां में सुरक्षा बलों ने तीन आतंकियों को मार गिराया। इस मुठभेड़ में जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती की पार्टी के एक विधायक का रिश्तेदार भी मारा गया। मारा गया आतंकी साल 2019 से इलाके में आतंकी गतिविधियों को अंजाम दे रहा था। हिजबुल मुजाहिदीन का आतंकी वो था। आपको ये भी बता दें कि सुरक्षा बलों को इलाके में आतंकियों के छिपे होने की सूचना मिली थी और इसी सूचना के आधार पर सुरक्षा बलों की संयुक्त टीम ने इलाके की घेराबंदी करनी शुरू की। खुद को घिरा देख आतंकियों ने सुरक्षा बलों को निशाना बनाना शुरू कर दिया और इस दौरान सुरक्षा बलों ने आतंकियों से समर्पण करने की बात कही। बावजूद इसके आतंकियों की ओर से फायरिंग होती रही और इसके बाद जवानों ने मोर्चा संभाला। कई घंटे तक चली इस मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने तीन आतंकियों को मार गिराने में सफलता पाई। मारे गए आतंकियों की पहचान जबीर अहमद वानी, कमरान जहूर मनहास, मुनाबुल इस्लाम के रूप में हुई है।